अगर भारत उस समय मदद नहीं करता तो आज इतना नहीं उछलता मालदीव, आतंकवादियों से बचाई थी राष्ट्रपति की जान। क्या आपको पता है कि मालदीव में क्यों मौजूद हैं भारतीय सैनिक और मालदीव में क्या है उनका कामकाज? तो आइए जानते हैं इस वीडियो में। पीएम मोदी के लक्षद्वीप दौरे पर और भारत पर मालदीव के मंत्रियों की अपमानजनक टिप्पणी के बाद सोशल मीडिया पर बॉयकॉट मालदीव ट्रेंड कर रहा है। भारत के कई बड़े बड़े फेमस लोग जो कभी मालदीव में अपनी छुट्टियां बिताने जाते थे, अब वहां के मंत्रियों के बयान का विरोध कर रहे हैं और वहां न जाने की बात कह रहे हैं। ऐसे में चलिए हम आपको बताते हैं भारतीय सेना के उन जवानों के बारे में जो मालदीव में तैनात हैं। इसके अलावा आपको इस वीडियो में हम ये भी बताएंगे कि आखिर ये जवान वहां क्या क्या करते हैं। पहले हम जानेंगे कि भारतीय सेना पहली कब गई थी मालदीव। आपको बता दें कि पहली बार भारतीय सेना साल 1988 में गई थी। भारतीय सेना वहां के तत्कालीन राष्ट्रपति मौमून अब्दुल गयूम के बुलाने पर आई थी। दरअसल मालदीव सामरिक दृष्टिकोण से भारत के लिए बहुत खास है। यही वजह है कि भारत किसी भी स्थिति में इस छोटे से देश से अपने संबंध खराब नहीं करना चाहता। यही वजह है कि तत्कालीन राष्ट्रपति मौमून अब्दुल गयूम के बुलाने पर वहां भारतीय सेना तुरंत पहुंच गई। आप लोगों के मन में एक सवाल उठ रहा होगा कि आखिर क्यों बुलाया था भारतीय सेना को। आपको बता दें कि 1988 में मालदीव आंतरिक कलह से जूझ रहा था। उस समय तत्कालीन राष्ट्रपति मौमून अब्दुल गयूम के खिलाफ मालदीव के व्यापारी अब्दुल्ला लुथुफी और उनके साथी सिक्का अहमद इस्माइल मानिक सरकार गिराने की साजिश रच रहे थे। एक दिन खबर आई कि अब्दुल्ला लुथुफी और सिक्का अहमद इस्माइल श्रीलंका के चरमपंथी संगठन प्लोट के भाड़े के लड़ाकों के सहारे मालदीव पर कब्जा करना चाह रहे हैं। जब ये लड़ाके देश के अंदर घुसने लगे और राष्ट्रपति मौमून को घेरने लगे तो राष्ट्रपति मौमून एक सेफ हाउस में छिप गए और वहां से सीधे भारत को फोन लगाया और अपनी सुरक्षा के लिए मदद मांगी। उस समय भारत में कांग्रेस की सरकार थी तथा राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे। भारत की मौजूदा राजीव गांधी सरकार ने राष्ट्रपति मौमून अब्दुल गयूम की बात को गंभीरता से लेते हुए कुछ ही घंटों में भारतीय सेना की एक टुकड़ी को हवाई मार्ग के जरिए हुलहुले हवाई अड्डे पर पहुंचा दिया गया। यहां से भारतीय सैनिक राष्ट्रपति मौमून अब्दुल गयूम के सेफ हाउस पहुंचे और उन्हें विद्रोहियों से बचा लिया। आखिर भारतीय सेना वहां क्या करती है? मौजूदा वक्त की बात करें तो मालदीव में सत्तर के करीब भारतीय सैनिक हैं। इन भारतीय सैनिकों के पास कुछ टोही विमान है जिससे वो हिंद महासागर की निगरानी करते हैं। इसके अलावा ये सैनिक मालदीव में राहत बचाव कार्य और मेडिकल सहायता पहुंचाने का भी काम करते हैं। हालांकि कुछ समय पहले भारतीय नौसेना ने वहां अपना एक डोर्नियर विमान और दो हेलीकॉप्टर तैनात किया था, जो मुख्य रूप से 200 छोटे छोटे द्वीपों के मरीजों को अस्पताल पहुंचाने का काम करते हैं। उम्मीद है वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ वीडियो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और मालदीव की वर्तमान सरकार के प्रति अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।